जय हिंद बेटा। हम पढ़ रहे हैं कक्षा 12 भूगोल में पहली यूनिट का दूसरा चैप्टर विश्व की प्रमुख जनजातियां, जिसमें आज का अपना टॉपिक है बेटा बुशमैन जनजाति। तो हम अब पढ़ेंगे एस्किमो जनजाति के बाद बुशमैन जनजाति से संबंधित सारे महत्वपूर्ण तथ्य। तो टॉपिक को शुरू करते हैं, बुशमैन जनजाति। बेटा सबसे पहले हम ये बात करते हैं, बुशमैन जो शब्द है, ये जो वर्ड है, ये किसने दिया? बुशमैन जो शब्द है बेटा, ये दिया डच लोगों ने, डच लोगों ने। तो अब आपके दिमाग में ये आ गया होगा भी यार ये डच कौन से हैं? तो मैं आपको बता दूं डच कौन होते हैं। डच है नीदरलैंड देश के निवासी, नीदरलैंड जिसका पुराना नाम था हॉलैंड। तो हॉलैंड के जो निवासी थे उनको डच कहा जाता है। तो जब ये अफ्रीका महाद्वीप में आए थे तो इन्होंने ही इस प्रकार के लोगों को, जिसको आज हम बुशमैन कहते हैं, ये नाम दिया था। तो इसलिए कहा जाता है भी बुशमैन शब्द है वो किसने दिया? तो डच लोगों ने, यानी डच अप्रवासियों ने ये नाम दिया था। अब हम बात करते हैं बेटा बुशमैन जनजाति के अन्य नाम, यानी ये जनजाति अन्य किस नाम से जानी जाती है? तो ये जनजाति सोन, रवि और बसारवा नाम से भी जानी जाती है। अब बात करते हैं हम बुशमैन जनजाति की जनसंख्या पर, भी इनकी विश्व में कितनी पॉपुलेशन है उस पर बात करें तो इनकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है। ये लगभग दस हजार, दस हजार के आसपास है। और याद कीजिए हमने जब पिछली टॉपिक में एस्किमो जनजाति में बात की थी, एस्किमो जनजाति की जनसंख्या कितनी थी? एस्किमो की जनसंख्या थी बेटा 10 लाख और बुशमैन की जनसंख्या है 10,000।
बुशमैन जनजाति पिछले बीस हजार सालों से इस पृथ्वी पर रह रही है, जबकि एस्किमो जनजाति पिछले दस हजार सालों से रह रही है। ये बीस हजार सालों से रह रही है, जो दस हजार है वो भी दस हजार सालों से रह रही थी एस्किमो, जो संख्या में दस लाख थे है। ठीक है, तो अब बुशमैन जनजाति की जनसंख्या हो गई दस हजार। अब हम बात करते हैं बुशमैन जनजाति की प्रमुख विशेषताओं पर बात करते हैं बेटा, अर्थात हम बुशमैन जनजाति की शारीरिक विशेषताओं पर बात करते हैं भी बाहर से इनका रंग रूप डोल कैसा दिखाई देता है उस पर बात करते हैं। तो शारीरिक विशेषताएं, इसमें हम सबसे पहले यही बात कर लेते हैं भी ये किस प्रजाति के ज़्यादा नज़दीक है या समानता प्रदर्शित करते हैं, तो वो है बेटा निग्रिटो। ये निग्रिटो प्रजाति से समानता दिखाते हैं, निग्रिटो प्रजाति से समानता या समरूपता है वो प्रदर्शित करते हैं। बुशमैन जनजाति के लोग हैं, उनकी हाइट बहुत कम होती है, अर्थात हम कह दें भी ये नाटे कद वाले होते हैं, नाटे कद वाले यानी लगभग पाँच फीट तक के होते हैं जेंट्स, और लेडीज की हाइट तो उससे भी कम होती है। अब कुछ और बातें जो इन्हें दूसरों से हटके या यूं कहूं भी अलग से प्रदर्शित करवाती है, उन बातों पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इनके जबड़े पर। इनका जबड़ा जो बाहर की ओर निकला हुआ है वो नहीं होता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इनका जबड़ा है वो बाहर की तरफ निकला नहीं होता, बाहर की ओर निकला नहीं होता है। और इसी प्रकार इनके जो मोटे होठ है, इनके मोटे होठ होते हैं, लेकिन इनके जो मोटे होठ हैं वो भी बाहर की ओर निकले हुए नहीं होते। और इसी प्रकार इनकी आंखें चौड़ी भी नहीं होती, आंखें चौड़ी नहीं होती। यानी ये वो विशेषताएं हैं जो इन्हें अन्य प्रजाति, अन्य जातियों से अलग कर रही है। तो इनका जबड़ा बाहर की ओर निकला हुआ नहीं होता बुशमैन का, इनके मोटे होठ है वो भी बाहर की तरफ निकले हुए नहीं होते, और इनकी आंखें भी चौड़ी नहीं होती। अब हम एक विशेषता महिलाओं से संबंधित, महिलाओं के जो नितंब है, वो बहुत भारी होते हैं। महिलाओं के जो नितंब है वो बहुत भारी, नितंब यानी पता होगा बेटा पेल्विक जो हिस्सा है, कमर के पास वाला जो हिस्सा है, यहाँ पर फैट जमा होती जाती है और इसके ये यहाँ का हिस्सा जो है वो काफ़ी भारी हो जाता है, उसको नितंब बोलते हैं। तो महिलाओं के जो नितंब है वो बहुत भारी होते हैं। अब बढ़ते हैं बेटा, शारीरिक विशेषताएं पढ़ी हमने, इसके बाद अब टॉपिक वाइज अपने मुद्दे स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं बेटा बुशमैन जनजाति के निवास क्षेत्र पर भी इनकी लोकेशन कहाँ है भाई। ये दस हजार की संख्या में पाए जाते हैं, लेकिन कहाँ पाए जाते हैं वो बात पढ़ रहे हैं, निवास क्षेत्र। तो सबसे पहली बात हम इसमें ये पढ़ते हैं बेटा अभी ये किस महाद्वीप के हैं। जैसे हमने कहा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में एस्किमो जनजाति थी, ठीक है, तो इसी प्रकार ये निवास करते हैं अफ्रीका महाद्वीप में, अफ्रीका महाद्वीप में। अब हम लगे आप ये भी कर लें भी अफ्रीका में कहां, तो अक्षांशों के हिसाब से हम स्थिति बता देते हैं इसकी। अफ्रीका महाद्वीप में 18 डिग्री दक्षिणी अक्षांश से, दक्षिणी अक्षांश है यानी दक्षिणी गोलार्ध की बातें हो रही है बेटा, से 24 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य बेचुआना लैंड में, बेचुआना लैंड में ये पाए जाते हैं। अब तो ये तो हमने एक सामान्य बात बता दी, ठीक है, भी ये अफ्रीका महाद्वीप में है और उसमें फिर 18 से 24 डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य है और वो एरिया कौन सा है, बेचुआना लैंड है। अब वर्तमान परिप्रेक्ष्य में यानी वर्तमान में ये इस पूरी लोकेशन में कहां ज्यादा है, तो वो बात भी हम कर लेते हैं। तो बेचुआना लैंड से ही उत्पत्ति होती है बेटा कालाहारी मरुस्थल की, कालाहारी मरुस्थल की। तो इसका मतलब अब हम ये बताना जा रहे हैं भी वर्तमान में ये बुशमैन जनजाति है वो कालाहारी मरुस्थल और दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका के उपोषण घास के मैदान, उपोषण घास के मैदान में ये फैली हुई है। तो यानी तो दो बात कर ली हमने, बेचवाना लैंड यानी अब हम बात करें कालाहारी मरुस्थल और उपोषण घास के मैदान, इस क्षेत्र में ये अब फैले हुए हैं। तो ये दो बात भी कर ली। अब हम लगे हाथ थोड़ी सी राजनीतिक बात भी कर लें। भी हमने भौगोलिक एरिया की तो बात कर ली, हम थोड़ा सा राजनीतिक एरिया, राजनीतिक एरिया मतलब भी उस क्षेत्र में कौन कौन से देश आते हैं। तो अर्थात अब हम उन, अब हम उन देशों की बात भी कर लेते हैं जहां पर ये बुशमैन जनजाति है वो ज्यादा पाई जाती है। तो बेटा वो है अफ्रीका महाद्वीप का देश दक्षिणी अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका। दूसरा देश बोत्सवाना, बोत्सवाना। ये सारे दक्षिणी अफ्रीका महाद्वीप में है, यानी अफ्रीका महाद्वीप के नीचे नीचे। तो दक्षिणी अफ्रीका, बोत्सवाना, नामीबिया और अंगोला, इन देशों में पाए जाते हैं। दक्षिणी अफ्रीका, बोत्सवाना, नामीबिया और अंगोला देशों में ये निवास करते हैं। तो बेटा ये थे बुशमैन जनजाति के निवास क्षेत्र की बात। रही मानचित्र पर भी, तो आपने वो अलग से वीडियो बना हुआ है जहां पर इनकी मानचित्र के अंतर्गत जो लोकेशन है वो दिखाई हुई है, और उस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन में भी नीचे लिंक दे दूंगा ताकि आप विश्व मानचित्र पर भी इसको अच्छे से क्लियर कर लेंगे वहां। अब मैं एक चीज़ यहाँ पढ़ना भी चाहूँगा और शायद आप पढ़ना भी चाहेंगे, मैं पढ़ाना भी चाहूँगा और आप पढ़ना भी चाहेंगे, वो है बेटा कालाहारी मरुस्थल। भी हम ये कह रहे हैं बुशमैन का नाम दिमाग में आते ही सबसे पहले हमारे दिमाग में कालाहारी मरुस्थल आ जाना चाहिए। भी हाँ बुशमैन कहाँ के कालाहारी मरुस्थल में। तो अब हम लगे हाथ इस बात को भी पढ़ लें भी इस कालाहारी मरुस्थल की विशेषताएं क्या है, भी कालाहारी मरुस्थल की प्रमुख विशेषताएं क्या है, अब हम उस पर बात करते हैं। कालाहारी मरुस्थल बेटा शिकार के लिए प्रसिद्ध है, आखेट के लिए ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो इसी में हम बात कर रहे हैं कि इस क्षेत्र की प्रमुख विशेषताएं क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं कालाहारी मरुस्थल के धरातल पर भी इसका धरातल है वो कैसा होता है। तो इसका धरातल बेटा ऊंचा नीचा होता है, धरातल है वो ऊंचा नीचा यानी उबड़ खाबड़ होता है। दूसरा यहाँ की जलवायु की अगर हम बात करें तो यहाँ की जो जलवायु है वो होती है अर्ध उष्ण कटिबंधीय, अर्ध उष्ण कटिबंधीय प्रकार की जलवायु है वो यहाँ की होती है। कालाहारी मरुस्थल क्षेत्र के अंतर्गत जो एवरेज बारिश है यानी औसत वर्षा है वो 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है, 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है। सीधी सी बात है, मरुस्थलीय क्षेत्र है तो यहाँ का जो टेम्परेचर है यानी तापमान है वो वर्ष भर ऊंचा ही रहता है, वर्ष भर ऊंचा रहता है। लेकिन एक बात जरूर है भी रात को रेत ठंडी हो जाती है तो थोड़ा सा इन्वायरमेंट है वो वहाँ का ठंडा हो जाता है, क्योंकि हमें पता है बेटा भी रेत है वो जल्दी गर्म होती है और जल्दी ठंडी होती है, तो इसलिए यहाँ की जो रातें हैं वो अपेक्षाकृत दिन की तुलना में बहुत ज़्यादा ठंडी होती है। तो तापमान है वो वर्ष भर ऊंचा रहता है। तो सीधी सी बात है यहाँ का जो ग्रीष्म काल है यानी गर्मी जो है, गर्मी की ऋतु, ग्रीष्म काल लंबा होता है और शीतकाल है वो छोटा होता है। ग्रीष्म काल यहाँ का लंबा और शीतकाल है वो छोटा होता है। यहाँ पर एक प्रमुख नेशनल पार्क भी पाया जाता है जो है एटोसा। एटोशा नेशनल पार्क यानी राष्ट्रीय उद्यान भी इस क्षेत्र में पाया जाता है। तो अपने आप में बहुत अच्छा प्रश्न बन जाता है ये छोटे प्रश्नों में भी। एटोसा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ अवस्थित है? तो कालाहारी मरुस्थल क्षेत्र के अंतर्गत ही ये अवस्थित है। और यहाँ पर बेटा घास के मैदान पाए जाते हैं और कंटीली झाड़ियाँ पाई जाती हैं। घास के मैदान व कंटीली झाड़ियां हैं वो यहाँ पर पाई जाती हैं। यहाँ पर जो पशुओं की बात करें बेटा तो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों ही प्रकार के पशु यहाँ पर पाए जाते हैं। शाकाहारी व मांसाहारी दोनों प्रकार के पशु यहाँ पाए जाते हैं। जैसे हिरण हो गया, जिराफ हो गया, वन बिलाव हो गया, जंगली बिलाव हो गया, शुतुरमुर्ग की बात करें, लकड़बग्गा, शियार, जेब्रा, ठीक है, ये सारे यहाँ पर पाए जाते हैं।
और अब सबसे लास्ट में बात करते हैं, आपको याद है अपने राजस्थान में हम तरबूज खूब खाते हैं। तरबूज जिससे हमारे अंदर बॉडी के अंदर पानी की आपूर्ति भी हो जाती है। तो इसी प्रकार का एक तरबूज यहाँ इस कालाहारी मरुस्थल क्षेत्र में पाया जाता है, जो वहाँ के बुशमैन लोगों के लिए और वहाँ के पशुओं के लिए जल आपूर्ति का माध्यम होता है। तो यहाँ पर पाया जाने वाला जो एक प्रकार का तरबूज ही है उसको ये बोलते हैं त्यामा। तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिए, वो तरबूज जैसा जो वहाँ का फल है उसको वो क्या बोलते हैं, त्यामा बोलते हैं। तो जलापूर्ति के लिए एक प्रकार का तरबूज अर्थात त्यामा भी यहाँ पर पाया जाता है। तो बेटा ये थी कालाहारी मरुस्थल की प्रमुख विशेषताएं। क्योंकि बुशमैन जनजाति इसी क्षेत्र में ज़्यादा अब वर्तमान में निवास करती है, तो जिस जगह वो रहते हैं तो कम से कम वहाँ के इन्वायरमेंट की जानकारी हमें होना अति आवश्यक है। तो बेटा ये था अपना बुशमैन जनजाति का पहला पार्ट, जिसमें हमने उसके शब्द सबसे पहले किसने दिया, उसका जनसंख्या कितनी है उस पर बात की, बुशमैन जनजाति के जो अन्य नाम हैं सोन, रवि, बसारवा, उन पर हमने बात की, बुशमैन जनजाति की शारीरिक विशेषताएं पढ़ी, जिसमें हमने ये कहा भी ये निग्रेटो जनजाति प्रजाति के ज़्यादा समरूपता है वो प्रदर्शित करते हैं। फिर हमने, क्योंकि ये अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं, तो अफ्रीका महाद्वीप की हमने इस जनजाति के पाए जाने की लोकेशन के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो यानी अर्थात हमने इसके निवास क्षेत्र की जानकारी भी प्राप्त की। तो इसी प्रकार अगले वीडियो में हम बाकी का बुशमैन जनजाति के पार्ट पर बात करेंगे। तब तक आप पढ़ते रहिएगा, बढ़ते रहिएगा। जय हिंद।